आप सभी ने अक्सर मूवीज में डॉक्टर को एक मरे हुए पेशेंट को शौक या बिजली का जटका लगा कर जिन्दा करते हुए देखा होगा। पर क्या आपने कभी सोचा है कि ऐसा सच में पॉसिबल है की नहीं। वास्तव में अगर किसी इनसान का दिल पूरी तरह से धड़कना पंध हो जाता है तो उसे शौक दे कर दोबारा से स्टार्ट नहीं किया जा सकता है। ये एक बिना पेट्रोल की गाड़ी को स्टार्ट करने जैसा होगा। किसी इनसान को सिर्फ तभी तक जिन्दा किया जा सकता है जब तक उसका दिल थोड़ा सा भी धड़क रहा है। हमारा दिमाग हमारे शरीर का बहुत इमपॉर्टन्ट हिस्सा है। हम अपने दिमाग के बिना कुछ भी नहीं कर सकते हैं। यदि हमारा दिमाग काम करना बंद कर दे तो हम केवल एक जिन्दा लाश की तरह होंगे। ऐसा माना चाता है कि हम अपने दिमाग का सिर्फ 10% ही यूज करते हैं। पर ये बिल्कुल गलत है। हम अपने दिमाग के सबी हिस्सों का अलग-अलग काम के लिए यूज करते हैं। सिर्फ कुछ शब्दों को बोलने के लिए ही हम 10% से ज़्यादे दिमाग का यूज करते हैं। टीवी और मूबाईल का यूज करते समय अक्सर आपने ये सुना होगा कि TV, mobile या computer को ज़्यादा दिर तक यूज़ करने से हमारी eyesight weak हो जाती है पर असलियत में ऐसा बिलकुल भी नहीं होता है TV, mobile को यूज़ करने से हमारी आँखों को कोई permanent नुकसान नहीं होता है आप सभी ने कभी न कभी अपनी उंगलियों को जरूर चटकाया होगा और ये भी सुना होगा कि उंगलियों को चटकाने से उंगली मोटी हो जाती है और इनमें दर्ध होने रखता है लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है ये सिर्फ एक अफ़ा है कभी न कभी आपने ये जरूर सुना होगा कि ये शैंपू यूज करने से split ends जिनको की दो मुहे बाल भी कहते हैं ठीक हो जाते हैं लेकिन कोई भी शैंपू या कंडिशनर यूज करने से split ends ठीक नहीं होते हैं सिर्फ बालों को काट कर ही हम इनसे चुटकारा पा सकते हैं आपने हमारे हातों की रेखाओं को पढ़कर हमारे भविश्य के बारे में बताने वालों के बारे में जरूर सुना होगा लेकिन क्या ऐसा सच में मुम्किन है तो आईए पहले ये जान लेते हैं कि हमारे हाथों पर ये रेखाएं बनती कैसे है एक्चिल में जो हमारे हाथों की रेखाएं होती है वो हमारे हाथों को मोरने की वज़े से बने हुए निशान होते है तो इन रेखाओं से हमारे फ्यूचर के बारे में जान पाना मातरिक कल्पना है वास्तव में ऐसा कुछ भी मुम्किन नहीं है जब भी कभी आप बारिश या ठंड में बाहर गए होंगे तो आपको किसी ना किसी ने ये जरूर कहा होगा कि बाहर मत जाओ वरना सर्दी लग जाएगी पर ये सच नहीं है वास्तव में सर्दी एक वाइरस की वज़े से होती है ना कि ठंड या बारिश में बाहर जाने की वज़ा से मूवीज में साप के काटने पर एक्टर को चूस कर जहर निकालते वे तो आपने देखा ही होगा लेकिन क्या रियल लाइफ में भी ऐसा करके किसी की जान बचाई जा सकती है ऐसा करने से कोई भी फाइदा नहीं होता है इसलिए डाक्टर उच जगे पर कटने ही लगाता है यदि कभी किसी को साप काट ले तो उसे जल्दी से डाक्टर के पास ले जाना चाहिए जाता है तो हमें कितना पानी पीना चाहिए ये हमारे खाने, काम और रहन सेन पर डिपेंड करता है जब भी किसी की नाक्ट से खून आता है तो ये कहा जाता है कि अपना सर पीछे की तरफ जुका लो ऐसा करने से नाक्ट से खून गिरना तो बंध हो जाता है पर वो हमारी बॉड़ी के अंदर जाने लगता है जिससे की और भी जादे परिशानी हो सकती है अगली बार जब भी किसी की नाक से खून आए तो बैठ जाएए और अपनी नाक को अपनी उंगलियों के बीच में दबा कर रखी